साथियो नमस्कार आप देख रहे हैं आपका अपना यूटूब चैनल हेरा लाल जाटर Computer Knowledge for Beginner in Summer Vacation इस संगला के तेयत कापी सारे वीडियो आप तक पहुँचा चुके हैं और आज इसी कड़ी में एक नया वीडियो आप तक पहुँचा रहे हैं जिसका Title है Shortcut Keys और इसका Part 3 आपके सामने प्रस्तुत है आज आपको इस वीडियो के अंदर जिस Shortcut Key Information देने जा रहे हैं वो है Control आपने देखा होगा जो आपके सामने Keyboard है उसका जो End के अंदर जो First में Key हो है वो Control Key कहलती है और जो Arrow Key है इसके पास में भी आपको ये Control Key दिखाई देगी है ये Control Key shortcut की की रूप में बहुत मैतुपन है A से लगा कर Z तक इन सभी अक्सरों से ये आपके shortcut Key यूज होती है जैसे इसकी सुरुवात करते हैं Desktop से आप Desktop पर Work कर रहे हैं और इतने सारे आइकन आपको नजर आ रहे हैं आप चाहे तो इन सभी आइकन को एक साथ सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके लिए shortcut Key है Control Plus A और इसकी सुरुवात अपन A से ही कर रहे हैं इसलिए सबसे पहले बताते हैं Control Plus A जैसे यहाँ आप कई पर भी क्लिक करके आप Control A करेंगे तो यह जितने सारे आइकन हैं आपके सामने दिकाई दे रहे हैं यह सारे के सारे आइकन सेलेक्ट हो चुके हैं आप माउस से कहीं पर भी क्लिक करेंगे यह यहां से अनसलेक्ट हो जाएंगे चले दोस्तों इस shortcut key का MS Office का एक application है MS Word वो उस पर अपन करके देखते हैं example के रूप में MS Office का एक tool है MS Word और उस MS Word के आपको सामने एक file खुली है इस पर बहुत सारा matter टाइप किया हुआ है आप चाते हैं कि उसको एक साथ select करें तो आप उसको एक साथ select कर सकते हैं जैसे माउस से कई पर भी आप click कर दीजिए और उसके बाद control plus A जैसे ही आप control plus A करेंगे यह पूरा matter अगला sort की लेते हैं control B इसका क्या use है यह देख लेते हैं जैसे ही आप कोई content select करते हैं जैसे अभी हमने इतना सा select किया है और इसको आप bold करना चाते हो इस पूरे प्रेगराप के अंदर ताकि वो अलग से highlight होकर दिखे तो आप control B प्र करोगे तो यह आपके सामने highlight हो चुका है bold हो चुका है जितना select करोगे उतना ही bold होगा जैसे की लिका है यह word इस word को आपको यह bold करना है तो इतना select किया और उसके बाद आप control B कर दीजिए जैसे ही आप control B करेंगे यह आपके bold हो चुका है यह control B उसके बाद मैं आगे चलते हैं Ctrl C की तरफ Ctrl C का मतलब होता है अगर उसको आप Copy करना चाते हो और अनियतर आपको पेस्ट करोगे उसके लिए पहले Copy करना पड़ता है अगर आप उस Mater को Copy करना चाते हो तो आप Select कर दीजिए अब यह आपने Select कर दिया और Ctrl C जैसे आप Press करेंगे तो यह matter आपके copy हो चुका है आप देखना चाहते हो कि यह जो आपने copy किया है वो वास्ते में copy हुआ है या नहीं हुआ इसके लिए उपर home page पर एक option है जहाँ पर paste, cut, copy, permit, penter यह सब कुछ लिखा है इसके नीचे एक तीर के निसान के पास clipboard लिखा है इसको आप click कर दीजे तीर के निसान को तो आपने जो copy किया है वो content यहां बता देगा इस clipboard पर पड़ा है आपने क्या copy किया पर क्या होता है कि कोई ऐसा word या ऐसी कोई line होती है जो बार-बार repeat करने पड़ती है टाइप करते समय तो आप उसको copy कर लिजे और जब भी आपको जुर्द पड़े वहाँ पर आप paste कर सकते हैं Ctrl-D वाला option देखते हैं Ctrl-D के अंदर क्या होगा कि जो यह font का पूरा option है यह पूरा dialogue box खुलेगा font वाला तो जैसे ही आप Ctrl-D प्रेस करेंगे आपके सामने यह font का पूरा ही dialogue box खुल चुका है जिसके अंदर कौन सा font है कौन सी size है वो italic करना है या bold करना है कितनी size रखनी है उसके बाद में उसके पर क्या effects लगाने है यह सारे के सारे option आपको यह मिलेंगे उसके बाद में characters analog है यह सारे font के option आपको यह मिल रहे है यह केवल control और D option आप जैसे ही इस पर प्रेस करेंगे यह box open हो जाएगा आगे बढ़ते हैं अगली shortcut की है control E और जैसे ही control E प्रेस करेंगे आपने जो matter लिका है वो centralized हो जाएगा जैसे यहाँ पर यह option है न प्रेगराब setting के option है जिसके अंदर आप इसको left कर सकते हैं middle में कर सकते हैं right में कर सकते हैं और उसको justify कर सकते हैं लेकिन अगर आप mouse का use ना करते हुए सीधा keyboard यूज करें तो उसके लिए shortcut key है control E जैसे ही आप control E करोगे यह program आपके सामने दिख रहा है यह हो गया आपके center में यह program आपके सामने लिकावा है यहाँ पर आपने click कर रखा है और जैसे ही आप control E प्रेस करोगे तो यह graph भी आपके सामने centerize हो चुका है sense आप समच चुके हैं जो भी text लिका है उसको center में करने के लिए है और अगली shortcut key है वो है control F control F का मलब find यहाँ पर आपको एक option नजर आ रहा होगा यह lens लगावा find आप इस पर जाओगे नहीं तो इसके लिए shortcut key है control F आपने यह find वाला option आ गया है यह इस box को आप यहाँ चाहो तो यहाँ से भी ला सकते हो जैसे find पर click करेंगे वेकसा का वेसा यहाँ पर box आपके सामने आ चुका है यहाँ से यह क्या काम आता है जब आपको MS word की class लेंगे उससे में सारा कुछ बताएंगे कोई भी word यहाँ type करके आप यहाँ से सर्च कर सकते हैं जैसे आप चाहते हो कि मैंने county सब्द लिखा है वो county सब्द मुझे मिल जाए तो आप जैसे यहाँ पर county word लिखे यहाँ पर करोगे next तो आपके पास जहाँ county word लिखा है यह highlight कर देगा और next करोगे तो यहां पर लिखा है इसको highlight कर देगा इतने वड़ा प्रेग्राप है उसके से कोई word आपको ढूंड़ना है तो यह find वाला option काम करेगा और जब ms word की class चलेगी तो उस समय इसको और अच्छे से आपको बताएंगे shortcut key है वो ctrl G और यह ctrl F और ctrl G लगबग हुई है जो आपको अभी option दिखाया ctrl G जैसे press करोगे तो यह go to वाला option आएगा find और replace करने के लिए और यह अगर आप चाते होती है यही पर मिल जाएगा find यहां पर go to यहां पर replace यह option यहां भी मिलेंगे और अगर आप mouse का यूज नहीं करना चाते हैं और keyboard से direct sort यह find के लिए control F यहां पर go to word दे रखा है इसके लिए control आपको G लगाना है और replace के लिए control H लगाना है तो यह option आपके सामने आ जाएगा और यह कैसे यूज कर इंतजार करें इसके लिए अलग से वीडियो बनेगा बढ़ते आगे अब तक आपने edge तक कर लिया है अब I की तरब बढ़ते हैं control जैसे ही I करेंगे तो यह जो font के अंदर आपको bold italic और underline वाला है तो जो italic वाला बीच वाला है वो option अगर आप यहां से use नहीं करके control I करते हैं तो यह आपके italic हो जाएगा italic का मलब होता है जो आपके अक्सर लिखे हुए हैं वो 3 यानि आड़े हो जाएंगे जैसे मैं control I करता हूँ आप देखीजिए क्या अंतर आता है यह word है यह सब 3 हो गया है आगे control M की तरफ M का मलब इसको middle में लाना हो तो इसको आप control M कर दीजिए जैसे आप control M करेंगे यह लिखावा text middle में हो गया अब बढ़ते हैं आगे अगला option है control N control N का मलब होता है अगर आप इस document पर work कर रहे हैं और एक नया documents खोलना चाते हैं एक नई file कोलना चाते हैं तो आप control N कर दीजिए आपको यहाँ पर जाकर यहाँ पर से new file लेने की जूरते नहीं पड़ेगी आप चलते चलते work के अंदर control जैसे ही N करेंगे एक नया documents आपके सामने open हो जाएगा अब अगला option है control O control O का मतलब होता है अगर यहाँ पर जो भी आपकी file है आप control O करोगे तो यह file आपकी save हो जाएगी जैसे आप control O कर रहे हो तो यह आपको save के लिए यहाँ पर option मांगेगा आप नाम दे दो यहाँ फाइल का और जहां रखना चाहते हो वो file save हो जाएगी और वापस open भी हो जाएगी अगला option है control P जो आप बार-बार यूज करते हैं control P का मलब आप जानते हैं print बिलकुर सही आप control जैसे ही P करोगे तो यह आपके print वाला dialogue box खुल जाएगा आप इस page को print कर सकते हैं अगला option था control R जैसे ही आप किसी elegant पर control R करेंगे तो अभी यह आपको left में दिकाई दे रहा है जैसे ही आप control R करेंगे यह आपके right के अंदर चला गया है अगला option है control S और control S आप सभी जानते हैं बार-बार यूज करते हैं control S का मतलब बिल्कुल सही पैचाने आप control S मतलब save करना अभी आपने जितना मेटर लिखा है उसको save करना चाते हैं तो आप control S कर दीजिए यह आपका पूरा का पूरा मेटर save हो जाएगा से save के लिए आपके पास यह option भी है जो TV के अकार का है आप यहां से भी save कर सकते हैं यह आपके mouse से हो जाएगा और आप keyboard से करना चाते हो तो control S के दवारा इसको save कर लेंगे आगे बढ़ते हैं जो shortcut key है वो है control U control U कमल होता है अगर आपने कोई text यह select कर रहा है और जैसे ही आप control U करोगे तो यह जितना matter लिकावा है उसके नीचे underline हो जाएगी जैसे यह आपके सामने हो चुकी है control U करते ही जितना matter है उसके नीचे underline करनी हो indicate करना हो अलग से पूरे matter के अंदर तो यह आप कर सकते हैं अन्यता आप यहाँ जाओगे और यह underline करोगे इतने में तो आप यहाँ से control U करते ही हो गया और आपके पास में खड़े जो आपके कलिंस है उसको पता भी निचलेगा का आपने किया कैसे है अगली जो shortcut किये है वो control V और control V आप सभी जानते हैं अच्छे से और यह आप daily यूज करते हैं हाँ बिल्कुल सही control V का मलब होता है जो matter आपने copy किया है उसको paste करना उसको कहते है control V जैसे आप कोई matter पहले अभी copy किया था जो अभी आपके keyboard पे यह paste करना है तो आप control V कर दीजिए आपका matter यहाँ पर यह paste हो जाएगा यह paste हो गया आपके सामने और आप mouse से करते हैं तो यहाँ से यह paste का option है आप यहाँ से paste कर सकते हैं लेकिन आप control V से फटा फट पेस्ट कर लेंगे इस shortcut की से अगली जो shortcut की है वो है आपके control W control W का मलब होता है आप जिस documents पे work कर रहे हैं वो documents close हो जाएगा जैसे आपने किया control W तो यह आपके कहेगा do you want to save these documents जैसे आप इस documents को save करके यह option लगाएंगे control Y का मलब होता है redo और control Z का मलब होता है undo अंडो का मलब आपने जो पेले किया था वो वापस लाना है आगे और पीछे ले जाने के लिए और इसके लिए आपको यहाँ पर भी option मिलेंगे आपको ये जो तीर का निसान दिखाई दे रहा है ये undo का है और ये जो तीर का निसान दिखाई दे रहा है वो redo का है वापस repeat करने के लिए इस प्रकार से आपने Ctrl A से लगा कर Ctrl Z तक सारे जितने भी words थे उन पर जितनी shortcut की बनती है वो सारी sort की आज आपको बता दी है अब आगे आने वाले वीडियो के अंदर MS Office का जो पहला पार्ट से MS Word वो लेंगे आप हमारे साथ ऐसे ही बने रहे आप से फिर से मिलने का वादा करते हैं तब तक के लिए नमस्कार वंदे मातरम जैहिन